गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज मैं बात करूंगा कि अगर आपके Iron के लेवल्स कम हैं, आपको iron deficiency anemia है, तो खाने में आप क्या करें जिससे आपका Iron का जो लेवल है वो नेचुरली तेजी से ऊपर की तरफ जाए एंड आप iron deficiency anemia से बाहर आ पाएं। नाउ ध्यान से देखिए कि ऐसे क्या ड्रिंक्स हैं जिनमें Iron काफी मात्रा में होता है। तो ड्रिंक्स की बात करूंगा जो रिच होते हैं Iron में। नंबर वन, बीट जूस सबसे ऊपर आता है, यानी चुकंदर का जूस बनाएं, चुकंदर का जूस पिएं, चाहें तो उसमें थोड़ा सा अनार मिला लें, वो और भी अच्छा हो जाएगा। तो beet juice is number one जिसमें Iron की अमाउंट काफी ज्यादा है। नंबर टू पर आता है एप्पल जूस। जो सेब का जूस होता है या सेब का रस होता है वो आपको काफी मात्रा में Iron देता है, तो apple juice is number two. Number तीन, आप कोई भी ग्रीन स्मूथी बना के पिएं, इन द सेंस जैसे पालक अवेलेबल होती है, वीट ग्रास अवेलेबल होती है, जो आई मीन कुकुम्बर या खीरा अवेलेबल होता है, मिंट अवेलेबल होती है, इनको मिक्स करके आप इनका एक ग्रीन स्मूथी बनाएं और रोज एक ग्लास स्मूथी पिएं, आपको Iron की अमाउंट ठीक मिलेगी। नाउ नंबर चार पर आता है ऑरेंज जूस। वैसे तो ऑरेंज जूस में Iron की अमाउंट बहुत सिग्निफिकेंट नहीं है, लेकिन इसमें विटामिन सी बहुत सिग्निफिकेंट है जो Iron के एब्जॉर्प्शन के लिए जिम्मेदार है या इंपॉर्टेंट है, इसलिए ऑरेंज जूस का इस्तेमाल करें, ये आपको हेल्प करेगा। नाउ नेक्स्ट जो आते हैं उनमें आता है टोमेटो जूस। जो tomato juice again very rich in vitamin C, लेकिन इसमें Iron भी है, तो रोज एक गिलास टोमेटो जूस पिएं, ये आपको हेल्प करेगा। नाउ पालक का आप एज सच सिर्फ पालक का जूस बना के पी सकते हैं, ये इक्वली आपको हेल्प करेगा बिकॉज पालक में जो अमाउंट ऑफ Iron है इज वेरी सिग्निफिकेंट। नंबर तीन पर आता है कीवी जूस। कीवी जूस में फिर Iron की अमाउंट उतनी नहीं है, लेकिन विटामिन सी काफी ऊपर है और विटामिन सी आपकी जो इंटेस्टाइन है उसको हेल्प करता है कि Iron को एब्जॉर्ब करे एंड यूटिलाइज करे। जो स्ट्रॉबेरी जूस है वो विटामिन सी Iron दोनों में आपको हेल्प करता है। जो प्रून्स अवेलेबल होते हैं, प्रून जूस मार्केट में अवेलेबल होता है, जो प्रून्स हैं they are very rich in iron and also rich in vitamin C, तो प्रून जूस आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आप ध्यान से देखें इतने सारे जूसेस हैं, आपको हैबिट बनानी चाहिए, इनकी एक लिस्ट बनाइए, एक गिलास सवेरे एक गिलास शाम। अगर आप ये काम करेंगे तो आपकी बॉडी में Iron का जो लेवल है वो ऊपर की तरफ जाएगा। इसके अलावा जो बीफ ब्रॉथ होती है उसमें आयरन काफी होगा। जो चिकन सूप आप इस्तेमाल करते हैं, चूंकि इसमें चिकन है, you get both the things, you get iron also और आपको प्रोटीन भी ठीक मात्रा में मिलता है, तो इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ना कुछ चीजों को वॉच करने की जरूरत है। आपको खाना खाने के साथ कॉफी पीना बंद कर देना चाहिए। आपको खाना खाने के बाद या साथ चाय पीना बंद कर देना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि जब आप कैफीन लेते हैं खाने के साथ, तो जो कैफीन है, जो आयरन का एब्जॉर्प्शन है इंटेस्टीन में, उसको हेम्पर करता है, उसको रोकने की ताकत रखता है, और वो एब्जॉर्ब नहीं होगा तो iron deficiency anemia होने की संभावना होती है। नाउ मैं उन फूड्स की बात करूंगा जो आपके आयरन को लेवल को तेजी से ऊपर कर सकते हैं। तो अभी तो मैंने बात की क्या चीजें हैं जो आप जूस बना के पी सकते हैं या स्मूदी बना के पी सकते हैं, that's number one. Number two, look at these foods. आपको बेसिकली ऐसा स्पेसिफिक फूड की बजाय एक बैलेंस डाइट पर ध्यान देने की जरूरत है जो आपको सभी विटामिन्स एंड सभी मिनरल्स दे, तो जिससे आपको किसी की डेफिशिएंसी नहीं होने पाए। लेकिन जो iron deficiency अगर एनीमिया है तो आपको ध्यान देने की जरूरत है कि आपको जो डाइट के कंपोनेंट्स हैं उनमें आयरन की अमाउंट ठीक होनी चाहिए, विटामिन सी की अमाउंट ठीक होनी चाहिए, विटामिन बी ट्वेल्व की अमाउंट ठीक होनी चाहिए, and for that matter even folic acid की अमाउंट ठीक होनी चाहिए। नाउ जो फूड आइटम्स जिनमें सबसे ज्यादा आयरन या गुड आयरन होता है उसमें नंबर एक पर पालक ही आती है। पालक में आयरन की अमाउंट वेरी सिग्निफिकेंट है। आप आप चाहें तो पालक का जूस बना सकते हैं, आप ग्रीन स्मूदी बना सकते हैं, या पालक एज वेजिटेबल उसकी सब्जी बनाएं, पालक को जरूर इस्तेमाल करें। पालक जैसा एक और वेजिटेबल है जिसे कहते हैं केल। केल भी जो आयरन है उसमें बहुत सिग्निफिकेंट अमाउंट है। जितने भी रेजिन्स हम इस्तेमाल करते हैं, पर्टिकुलरली जैसे किशमिश है, इन रेजिन्स में जो अमाउंट है आयरन की सिग्निफिकेंट होती है, इन्हें इस्तेमाल करें। जैसे मैंने पहले भी कहा, जो प्रून्स होती हैं उनके जूस में भी आयरन है, इन प्रून्स में तो आयरन है ही, तो आप प्रून्स इस्तेमाल करें, they will help you out. जो एप्रिकॉट है, एप्रिकॉट में भी जो आयरन है सिग्निफिकेंट अमाउंट में होता है। नो, जितने भी आप खाने में मीट्स खाते हैं उनमें सब में आयरन काफी है। आप जो चिकन खाते हैं उसमें आयरन काफी है। इन मार्केट में बहुत सारे आयरन फोर्टिफाइड सीरियल्स मिलते हैं, यानी उनमें आयरन जोड़ा जाता है, उनमें सिग्निफिकेंट है। हमारे घर में जो गुड़ होता है, जेगरी होता है, गुड़ में सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ आयरन होता है, उसे आप इस्तेमाल करें। नाउ जब iron deficiency anemia है, उसके लेवल को ऊपर करना है, आयरन के लेवल को ऊपर करना है, तो आपको विटामिन सी भी चाहिए, क्योंकि विटामिन सी इंटेस्टीन से जो आयरन है उसके एब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है, यूटिलाइजेशन बढ़ाता है। <clears throat> नाउ विटामिन सी आपको सिग्निफिकेंट कहां से मिलेगा? आप अगर ऑरेंजेस खाते हैं या मौसमी लेते हैं, संतरा लेते हैं, तो आपको विटामिन सी ठीक मिलेगा।
आप कीवी फ्रूट एक खाते हैं उसमें विटामिन सी आपको ठीक मिलेगा। जो स्ट्रॉबेरीज होती हैं उनसे विटामिन सी आपको ठीक मिलता है। जो प्लम्स हैं, टोमेटो हैं, ग्रेप फ्रूट है, इनसे आपको विटामिन सी ठीक मात्रा में मिलता है। हमारे देश में जो आंवला है वो विटामिन सी का बहुत रिच सोर्स है, उसे इस्तेमाल करिए। जो आप अमरूद खाते हैं, गुआवा खाते हैं, it is again a rich source of vitamin C, इसे आप इस्तेमाल करिए, इससे आपको आयरन का लेवल बढ़ाने में मदद मिलेगी। Now look at the vitamin B twelve. जब आपको एनीमिया का सवाल आता है तो आपको आयरन चाहिए, उसके साथ में विटामिन सी चाहिए, और यह भी देखना है कि विटामिन बी ट्वेल्व का जो लेवल है वो एडिक्वेट हो। समहाउ विटामिन बी ट्वेल्व मेजॉरिटी में नॉन वेजिटेरियन फूड से आता है। ये मीट से आएगा, ये चिकन से आएगा, ये फिश से आएगा, जो एग्स होते हैं इससे आएगा। जो बहुत सारी ब्रेड्स एंड सीरियल्स मार्केट में अवेलेबल होते हैं उनको विटामिन बी ट्वेल्व से फोर्टिफाई किया जाता है। इस चीज को ध्यान से देखिए। तो अगर आप यूज करते हैं तो एग्स जरूर इस्तेमाल करें, और चिकन फिश खाते हैं तो उससे अच्छी कोई बात नहीं है, उससे आपको आयरन भी मिलेगा, प्रोटीन भी मिलेगा, एंड विटामिन बी ट्वेल्व भी एडिक्वेट मात्रा में मिलेगा। इसके अलावा आपको ध्यान देना है कि आपकी जो डाइट है उसमें प्रोटीन की मात्रा ठीक होनी चाहिए। इन द सेंस कि अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आपको प्रोटीन मिलेगा वेजिट आई मीन सोयाबीन से। सोयाबीन में बहुत सिग्निफिकेंट अमाउंट प्रोटीन होता है। सोयाबीन एज सच जिस भी फॉर्म में आप इस्तेमाल करना चाहें, इनकॉर्पोरेटेड अपनी डाइट में। जो बीन्स जितनी होती हैं उनमें आयरन ठीक मात्रा में होता है, प्रोटीन ठीक मात्रा में होता है। जो लेग्यूम्स होते हैं या लेंटिल्स दालें होती हैं उनमें प्रोटीन ठीक मात्रा में होता है। जो डेयरी प्रोडक्ट पर्टिकुलर जैसे आप पनीर इस्तेमाल करते हैं उसमें प्रोटीन ठीक मात्रा में है। जो नट्स हैं, सीड्स हैं, उनमें प्रोटीन ठीक है। इन प्रोटीन के बहुत सारे पाउडर्स अवेलेबल होते हैं, वे प्रोटीन के पाउडर अवेलेबल होते हैं और दूसरी वैरायटी के भी I mean protein powders available होते हैं, आप उन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं। जो नॉन वेजिटेरियंस हैं उनके लिए बहुत आसान है। जो मीट्स हैं वो they are very rich in protein, chicken is very rich in protein, fish is very rich in protein, और अंडे में तो प्रोटीन होता ही है। तो अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो ये सब चीजें हैं जो आपको प्रोटीन देंगी। तो अगर iron deficiency anemia है और उसे आपको करेक्ट करना है तो आपको वो फूड्स चाहिए which are very rich in iron. आपको वो फूड्स चाहिए जो very rich in vitamin C, ताकि इसका एब्जॉर्प्शन बढ़े। और चूंकि एनीमिया है तो ओवरऑल बी ट्वेल्व की मात्रा आपकी बॉडी में ठीक होनी चाहिए, इन प्रोटीन जरूर होना चाहिए, तभी आपका एनीमिया करेक्ट होगा। तो एनीमिया को करेक्ट करने के लिए घर में खाने की चीजों में क्या इंक्लूड करें, इसको समझने में अगर ये वीडियो हेल्प करता है जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.